Hello friends, welcome to EduTERIA. मैं प्रेम कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में जो है महत्वपूर्ण सामान्य अध्ययन प्रश्न श्रृंखला का 26वां वीडियो। इससे पहले 25 वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिए जा रहे हैं। साथ ही साथ इसके पीडीएफ आप हमारे Telegram channel Eduteria test series से प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ सैटरडे को होने वाले टेस्ट में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की श्रृंखला को और आते हैं सबसे पहले प्रश्न की ओर। सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सहायक संधि की विशेषता नहीं है? तो आपने कई बार मॉडर्न हिस्ट्री के दौरान पढ़ा होगा सहायक संधि। वास्तव में ये सहायक संधि क्या है? तो वेलेजली के द्वारा भारतीय राजवाड़ों से किए जाने वाले एक संधि पद्धति को नाम दिया गया था सहायक संधि। इसकी कई प्रमुख विशेषताएं थी, तो इसमें से कौन विशेषता नहीं है इसे चुनना है। पहला ऑप्शन है देसी रियासतों को एक ब्रिटिश रेजिमेंट रखना होता था। दूसरा है देसी रियासतों की आंतरिक शासन कंपनी के अधीन हो जाती थी। देसी रियासतों की विदेश नीति कंपनी के अधीन होती थी और कंपनी की सेना का खर्च उठाना जो है वो रियासतों को पड़ता था। तो चारों ऑप्शन को अगर आप बारीकी से अध्ययन करेंगे तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी होगा कि देसी रियासतों के जो आंतरिक शासन थे वो कंपनी के अधीन नहीं होते थे, क्योंकि इस शर्त के अनुसार जो देसी रियासत होते थे उनके विदेश नीति यानी बाह्य नीति जो थी वो कंपनी के अधीन हो जाती थी, उनकी आंतरिक नीति अधीन नहीं होती थी। इसके अलावा उन्हें सेना के खर्च जो है उठाने पड़ते थे। साथ ही साथ अपने शासन क्षेत्र में एक ब्रिटिश रेजिमेंट को भी रखना अनिवार्य होता था। तो इस प्रकार से इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है। दूसरे प्रश्न की ओर आते हैं। अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में इलाहाबाद में विद्रोह को दबाने के लिए जो है दबाने का श्रेय जो है किस अंग्रेज अधिकारी को दिया जाता है? तो 1857 जो है वो भारत के कई भागों में विस्तृत रूप से फैला था, जिसमें से यूपी, बिहार जो है ये प्रमुख थे। इसके अलावा दिल्ली, मध्य प्रदेश आदि क्षेत्रों में इसका विद्रोह का विस्तार हुआ था। यूपी के इलाहाबाद क्षेत्र में जो है विद्रोह जो है वो काफ़ी प्रबल था और इस विद्रोह को किसने दबाया था? ऑप्शन है colonel Neill, major William Taylor, Vincent Eyre, Campbell. तो इलाहाबाद के क्षेत्र में जो दबाने का कार्य किया था वो कर्नल नील ने किया था। इसके अलावा आपको ये याद होना चाहिए कि यहाँ के जो विद्रोही नेता थे वो लियाकत अली थे। तो लियाकत अली को दबा करके कर्नल नील ने जो है इलाहाबाद में इस विद्रोह को दमन कर दिया था। इसके अलावा लखनऊ, बिहार में जमशेदपुर आदि प्रमुख क्षेत्र थे जिससे संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र पर वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट के तहत कार्रवाई की गई थी? तो आपको पता है कि भारतीय प्रेसों पर प्रतिबंध लगाने हेतु जो है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो है ब्रिटिश के द्वारा लाया गया था। इसके लाए जाने के बाद जो है कुछ प्रेस पर जो है कार्रवाई की गई थी। ऑप्शन है पायनियन, भारत मिहिर, बंगाली, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर जो है वो है भारत मिहिर। क्या है इसकी सच्चाई, आइए जानते हैं। भारत मिहिर और सोम प्रकाश दो ऐसे प्रमुख समाचार पत्र थे जिन पर जो है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के तहत कार्रवाई की गई। यद्यपि यह कानून जो है वो अमृत बाजार पत्रिका के लेकर के लाया गया था और अमृत बाजार पत्रिका ने इससे बचने के लिए जो है रातों रात अपने मीडियम को चेंज कर दिया था, लेकिन बाद में जो है भारत मिहिर और सोम प्रकाश दो समाचार पत्र थे जो बच नहीं सके और उन पर कार्रवाई की गई। चौथे प्रश्न की ओर आते हैं। चौथा प्रश्न है हमारा, इंडिपेंडेंस नामक समाचार पत्र किनके द्वारा प्रकाशित या संपादित किया जाता था? ऑप्शन है के एम पन्निकर, मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, चितरंजन दास। तो इंडिपेंडेंस नामक जो समाचार पत्र है वो मोतीलाल नेहरू जी से संबंधित है। मोतीलाल नेहरू ने इंडिपेंडेंस नामक समाचार पत्र प्रकाशित किया था। नेशनल हेराल्ड जो है वो जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रकाशित किया गया था। तो दोनों ही ये पिता पुत्र के जो समाचार पत्र हैं ये कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। आते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न हमारा, रेशमी रुमाल षड्यंत्र किससे संबंधित है? मौलवी अहमदुल्ला से, मौलवी उबैदुल्लाह सिंधी से, मौलाना बशीर से और खुदा बख्श सिंह से। तो सबसे पहले आप जान लें रेशमी रुमाल षड्यंत्र क्या है। तो इसके तहत जो है मुस्लिम नेताओं के द्वारा मुख्य रूप से जो मुस्लिम देश थे उनसे अंग्रेज़ों के विरोध में मदद की मांग की गई और उनको जो है अंग्रेज़ों के विरुद्ध एकजुट करने और भारत का समर्थन करने के लिए मनाने की जो प्रक्रिया चली थी उसे रेशमी रुमाल षड्यंत्र कहा जाता है। और इसका नेतृत्व जो है वो मौलवी उबैदुल्लाह सिंधी के द्वारा किया गया था और ये खुदाई सेना से संबंधित थे और मुख्य रूप से जो भारत का जो पश्चिमी सीमा प्रांत क्षेत्र था उस क्षेत्र में ये अपनाया गया था। छठा प्रश्न हमारा, असहयोग आंदोलन के लिए प्रस्ताव किस कांग्रेस अधिवेशन में पारित हुआ था? तो आपको पता है कि 1920 में असहयोग आंदोलन लाया गया था, तो इसका जो प्रस्ताव पारित हुआ था ऑप्शन है मुंबई अधिवेशन, कानपुर अधिवेशन, नागपुर अधिवेशन और कोलकाता अधिवेशन। तो यहाँ आपको दो पॉइंट याद रखने हैं कि सबसे पहले जो है इसके संबंध में कोलकाता अधिवेशन लाला लाजपत राय जी की अध्यक्षता में ये प्रस्ताव लाया गया था, लेकिन नागपुर अधिवेशन में जो है इसको पास किया गया और इसके बाद जो है 1920 में जो है असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। तो यहाँ दोनों बिंदु याद रखिएगा कि असहयोग आंदोलन जो 1920 से संबंधित है इसको कोलकाता अधिवेशन में पहली बार प्रस्ताव को लाया गया, यहाँ ये पास नहीं हुआ और बाद में जो है नागपुर में ये पास हो गया था। आते हैं सातवें प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र के संबंध में आ, सही नहीं है? तो इकोसिस्टम जिसे हम लोग जानते हैं और उसके संबंध में कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन है यह एक बंद तंत्र होता है, इसकी अपनी उत्पादकता होती है, यह एक प्राकृतिक संसाधन तंत्र होता है, यह एक कार्यशील इकाई होती है। तो अगर इकोसिस्टम के वीडियो को आपने अच्छे से देखा होगा तो आसानी से इस प्रश्न का सही उत्तर चुन सकते हैं। इसका सही उत्तर जो है वो ऑप्शन ए है जो कि सही नहीं है।
यह एक बंद तंत्र होता है, ये गलत है क्योंकि इकोसिस्टम जो है ये एक प्रकार का ओपन सिस्टम होता है जहाँ एक दूसरे से जीव और जलवायु जो है वो संपर्क स्थापित करते हैं, जिसके बाद यहाँ की अपनी उत्पादकता, इनकी अपनी प्राकृतिक संरचना और एक एक दूसरे के साथ जो है वो कार्य करने की इकाई तैयार होती है। तो यह एक बंद तंत्र नहीं होता बल्कि यह एक ओपन तंत्र होता है। आते हैं आठवें प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान एवं राज्य सही सुमेलित किए गए हैं? तो यहाँ सही सुमेलित को ढूंढना है। बांदीपुर क्या तमिलनाडु में है, दाम्फा क्या असम में है, बांधवगढ़ क्या छत्तीसगढ़ में है और बुक्सा क्या पश्चिम चंपारण में है। इसका जो सही उत्तर की ओर हम लोग आते हैं तो इसका सही उत्तर जो है वो है बुक्सा पश्चिम चंपारण। बुक्सा जो है वो पश्चिम चंपारण में है। अन्य का सही मिलान इस प्रकार से है, बांदीपुर जो है वो तमिलनाडु में नहीं बल्कि कर्नाटक में है, डम्फा असम में नहीं बल्कि मिजोरम में है और बांधवगढ़ जो है वो छत्तीसगढ़ में नहीं बल्कि मध्य प्रदेश में है, जबकि बुक्सा जो है वो पश्चिम बंगाल में जो सही सुमेलित है। आते हैं नौवें प्रश्न की ओर। त्रिवेणी नहर को पानी किस नदी से मिलता है? तो बिहार को लेकर के ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिहार में ही ये नहर है और ऑप्शन है आपके बूढ़ी गंडक, गंडक, कोसी, बागमती। तो त्रिवेणी नहर प्रणाली जो है ये मूल रूप से निकलती है गंडक से। ये गंडक जो नेपाल से यूपी होते हुए और बिहार के सीमा से होते हुए जो है वो प्रवेश करती है और बिहार में आने के बाद यहाँ पर जो डैम बनाया गया है और डैम से त्रिवेणी, तिरहुत आदि नदियाँ जो है वो निकाली गई हैं। तो इन्हीं नदियों को में से एक है त्रिवेणी नहर। तो त्रिवेणी नहर प्रणाली जो है वो किससे संबंधित है? गंडक नदी से संबंधित है। यह पश्चिमी चंपारण से होकर के बिहार में प्रवेश करती है। आते हैं अगले प्रश्न की ओर। दसवां प्रश्न है, भारत में किस क्षेत्र में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? दैनिक तापांतर का मतलब होता है किसी दिन के समय में जो मैक्सिमम टेम्परेचर होता है और उसी दिन के रात्रि के समय में जो मिनिमम टेम्परेचर होता है, तो मैक्सिमम और मिनिमम के बीच का जो डिफरेंस होता है उसी को हम लोग दैनिक तापांतर कहते हैं। तो दैनिक तापांतर सबसे ज़्यादा कहाँ होगा? जहाँ दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी होगी और रात में बहुत ज़्यादा ठंड, तो ये डिफरेंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो आइए ऑप्शन देखते हैं, पूर्वी घाट, अंडमान द्वीप, मरुस्थलीय क्षेत्र और लद्दाख क्षेत्र। तो दैनिक तापांतर जो सबसे ज़्यादा होगा वो होगा मरुस्थलीय क्षेत्र में, क्योंकि मरुस्थलीय क्षेत्र की एक खासियत होती है कि दिन के समय में टेम्परेचर काफ़ी हाई हो जाता है और रात में जब बालू के रेत ठंडे हो जाते हैं तो टेम्परेचर काफ़ी लो हो जाता है, जिसके कारण ये टेम्परेचर का जो डिफरेंस है वो काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। हालांकि जो समुद्र तटीय क्षेत्र हैं इन क्षेत्रों में जो है गर्मी और ठंडे दोनों ज़्यादा अंतर नहीं होते, इसलिए यहाँ पर जो है वो टेम्परेचर दैनिक तापांतर काफ़ी कम होता है। तो इसे याद रख लेंगे।
आते हैं अगले प्रश्न की ओर। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सही नहीं है? भारत का जनसंख्या घनत्व तो तीन सौ बेरासी वर्ग किलोमीटर है। भारत का कुल साक्षरता दर तिहत्तर प्रतिशत है। भारत का दशकीय वृद्धि दर 2011 में सत्रह दशमलव सात प्रतिशत था और भारत का लिंगानुपात 945 प्रति हजार पुरुषों पर है। तो कौन सा सही नहीं है? 2011 की जनगणना के आधार पर यह प्रश्न पूछा गया है। इसका जो सही उत्तर है ये है ऑप्शन डी, भारत का लिंगानुपात 945 नहीं है बल्कि 943 है। तो 943 महिलाएँ हैं प्रति हजार पुरुषों पर। अन्य सभी कथन जो है वो जनगणना के अनुसार सही है। बारहवें प्रश्न की ओर आते हैं। तीन जनवरी को उपसौर की घटना होती है। उपसौर की घटना से क्या समझते हैं? ऑप्शन ए, इस दिन पृथ्वी पर दिन रात बराबर हो जाते हैं। इस दिन पृथ्वी पर सबसे ठंडा दिन होता है। इस दिन पृथ्वी सूर्य की दूरी सबसे न्यूनतम होती है और इस दिन पृथ्वी और सूर्य की दूरी सबसे अधिकतम होती है। तो जैसे ही इसका नाम पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा, यदि उप कहा जाएगा तो यानी सबसे कम दूरी वाला और अप कहा जाएगा तो सबसे अधिक दूरी वाला। तो यहाँ पे अगर प्रश्न देखेंगे तो उपसौर पूछा जा रहा है, इसलिए इसका सही उत्तर क्या होगा कि इस दिन पृथ्वी और सूर्य के बीच की जो दूरी है वो क्या हो जाती है, सबसे न्यूनतम होती है। अब यहाँ देखिए ये सूर्य है और ये एक सर्किल है पृथ्वी का घूमने का। तो इस दौरान एक समय आता है जब सूर्य से इसकी दूरी बहुत कम हो जाती है और ये तीन जनवरी को ये घटना होती है और एक दिन इसकी दूरी सबसे ज़्यादा होती है, ये चार जुलाई को जो है ये घटना होती है। तो चार जुलाई को जब सबसे ज़्यादा दूरी होगी तो अपसौर कहलाएगा और तीन जनवरी को जो सबसे कम दूरी होगी तो उपसौर कहलाएगा। आते हैं तेरहवें प्रश्न की ओर। कौन सी भूकंप तरंगे सबसे अधिक विनाशकारी होती हैं? तो आपको पता है कि पृथ्वी के नीचे जहाँ पर भूकंप की उत्पत्ति होती है उसके ठीक सामने इसका मुख्य केंद्र बनता है और यहाँ से तरंगों का जो है विस्तार जो है वो पृथ्वी के अन्य भागों तक पहुँचता है। इस प्रकार से भूकंप का निर्माण होता है और ये तरंगे विस्तृत होती हैं। इस दौरान तीन प्रकार की तरंगें निकलती हैं, पी, एस और एल, प्राइमरी, सेकेंडरी और लव वेव्स। तो इसमें जो सबसे खतरनाक होती है वो होती है एल तरंगे। क्यों होती हैं कि प्राइमरी तरंगे सबसे स्पीड में आते हुए तेज़ी से निकल जाती हैं, एस वेव भी तेज़ी से निकल जाती हैं, लेकिन जो एल वेव होता है जिसे लव वेव या सरफेस वेव कहा जाता है, ये थोड़ी सी कम स्पीड में आती है, जिसके कारण ये चीज़ों को ऊपर नीचे ज़्यादा करती हैं और जिसके कारण चीज़ें विनाशकारी स्थिति में आकर के टूट कर गिरने लगती हैं। तो बिल्डिंग्स को नुकसान पहुंचाने में, पेड़ पौधों को नुकसान पहुंचाने में एल वेव का जो है सबसे ज़्यादा योगदान होता है। चौदहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? रेड क्लिफ भारत और चीन के बीच है, डूरंड रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच है, मैनरहीन रेखा रूस और फिनलैंड के बीच है और हिंडनबर्ग रेखा फ्रांस और बेल्जियम के बीच है। तो इन चारों ऑप्शन में से अगर सही उत्तर ढूंढें तो ये ऑप्शन सी जो है वो सही है। मैनरहीन रेखा जो है ये रूस और फिनलैंड के बीच ही है।
अन्य का अगर सही मिलान करेंगे तो रेड क्लिफ रेखा भारत चीन के बीच नहीं बल्कि भारत और पाकिस्तान के बीच है। डुरंड भारत और पाकिस्तान नहीं बल्कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है। मैनरहीन सही सुमेलित है और हिंडनबर्ग जो है वो जर्मनी और पोलैंड के बीच की सीमा रेखा बनाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिनलैंड और जर्मनी के बीच की सीमा रेखा है ये। आते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला सबसे लंबी है? तो पृथ्वी पर कई पर्वत श्रृंखलाएं हैं, इनमें से सबसे ऊंची श्रृंखला में हिमालय को जाना जाता है, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, तो ऑप्शन है हिमालय, रॉकी, आल्प्स, एंडीज। इसका जो सही उत्तर जो है वो है एंडीज पर्वत। एंडीज पर्वत जो है वो दक्षिण अमेरिका के पर्वत श्रृंखला में है, जो विश्व की सबसे लंबी और आ, सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है और इसकी लंबाई लगभग बहत्तर सौ किलोमीटर है, जो विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला हिमालय से भी लंबी है। तो लंबाई की दृष्टि से यहाँ देखेंगे तो वेनेजुएला से शुरू होकर के चिली और अर्जेंटीना के इस मुहाने पर आकर के ये समाप्त होता है। ये पूरी की पूरी श्रृंखला जो है एंडीज पर्वत श्रृंखला के नाम से जानी जाती है। सोलहवें प्रश्न में आते हैं, किस अधिनियम द्वारा केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया गया? तो बजट जो है आपको पता है कि बजट पेश किया जाता है और बजट के माध्यम से पूरे एक वर्ष के वित्तीय लेखा जोखा को प्रस्तुत किया जाता है। पहले जो है केंद्र और राज्य के बजट एक साथ होते थे, लेकिन एक अधिनियम लाकर इन दोनों को अलग अलग किया गया। तो किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन है 1909 के अधिनियम द्वारा, भारत शासन अधिनियम 1919 द्वारा, भारत शासन अधिनियम 1935 द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो किया गया था स्पेशली ये किया गया था भारत शासन अधिनियम 1919 द्वारा। तो भारत शासन अधिनियम 1919 द्वारा पहली बार केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया गया और राज्य विधानसभाओं को अपना बजट बनाने के लिए जो है अधिकार दे दिया गया था। सत्रहवां प्रश्न है, संसदीय सरकार की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं नहीं है? तो भारत में संसदीय व्यवस्था है और संसदीय सरकार है, तो कौन सी व्यवस्था भारत से संबंधित है? आइए ऑप्शन में देखते हैं। सामूहिक उत्तरदायित्व होता है, दोहरी सदस्यता होती है, गोपनीयता होती है, उपयुक्त सभी होती है। तो यदि बात करें भारतीय यानी संसदीय व्यवस्था की, तो ये सारी की सारी व्यवस्थाएं जो है इसमें दिखाई देती है। बात करें संसदीय विशेषताओं में तो कई अन्य विशेषताएं, जैसे इसमें नामिक और वास्तविक दोनों प्रकार के कार्यपालिका होते हैं, जैसे राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। नामिक मतलब राष्ट्रपति और वास्तविक मतलब प्रधानमंत्री। बहुमत प्राप्त दल की सरकार होती है। सामूहिक उत्तरदायित्व यानी लोकसभा के जितने सदस्य होते हैं या मंत्रिमंडल के जितने सदस्य होते हैं उन सभी को जो है सामूहिक रूप से उत्तरदायी दिया जाता है। राजनीतिक एकरूपता होती है, दोहरी सदस्यता होती है यानी कार्यपालिका और विधायिका दोनों के मेंबर होते हैं। प्रधानमंत्री के नेतृत्व में सरकार चलती है। निचले सदन यानी लोकसभा का विघटन हो जाता है और गोपनीयता का भी ख्याल रखा जाता है। तो संसदीय व्यवस्था में इन सभी जो विशेषताएं हैं उनको शामिल किया जाता है।
अठारहवां प्रश्न में दो कथन दिए गए हैं, इन कथन के संबंध में प्रश्न बना हुआ है। पहला कथन है, जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हो तो संसद को संबंधित राज्य के लिए राज्य सूची पर कानून बनाने की शक्ति दे दी जाती है। इसके अलावा राष्ट्रपति शासन के उपरांत भी संसद द्वारा बनाए गए कानून प्रभावी रहता है। तो क्या राष्ट्रपति शासन समाप्त होने के बाद संसद द्वारा बनाया कानून प्रभावी रहेगा? ऑप्शन है केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक और दो दोनों सही है, ना तो एक सही है ना तो दो सही है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है एक एवं दो दोनों सही है। जब राज्य में राष्ट्रपति शासन हो तो संसद को संबंधित राज्य के लिए राज्य सूची पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त हो जाती है। राष्ट्रपति शासन के उपरांत भी संसद द्वारा बनाया गया कानून प्रभावी होता है। इसका अर्थ यह है कि कानून के प्रभावी होने की अवधि राष्ट्रपति शासन की अवधि से स्वतंत्र है, परंतु ऐसे कानून को राज्य विधानमंडल द्वारा निष्कासित या परिवर्तित या पुनः लागू किया जा सकता है। तो यानी राज्य का विधानमंडल चाहे तो इसमें चेंज करा सकता है। उन्नीसवां प्रश्न है, आर्टिकल 54 किससे संबंधित है? तो आपको पता है कि आर्टिकल 52 राष्ट्रपति से और फिर इसके बाद सभी जो है राष्ट्रपति से ही संबंधित है, लेकिन किस बिंदु पर संबंधित है? ऑप्शन है राष्ट्रपति के निर्वाचन से, राष्ट्रपति के पदावधि से, राष्ट्रपति के सॉरी उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति से, राष्ट्रपति के शपथ पत्र से। तो आर्टिकल 54 जो है ये संबंधित है राष्ट्रपति के निर्वाचन पद्धति से। तो आर्टिकल 54 राष्ट्रपति का निर्वाचन, आर्टिकल 53 राष्ट्रपति की कार्यकारी शक्ति, आर्टिकल 55 राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका, आर्टिकल 56 राष्ट्रपति के पद का कार्यकाल और आर्टिकल 60 राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण से संबंधित है। बीसवां प्रश्न है, किसी राज्य के मंत्री व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होंगे? यहाँ पर पूछा जा रहा है किसी राज्य में, तो राज्य में जो मंत्री होते हैं, जो भी मंत्री बनाए जाते हैं, ये दो प्रकार से उत्तरदायी होते हैं, एक व्यक्तिगत रूप से और एक सामूहिक रूप से। तो सामूहिक रूप से जब भी होंगे तो क्या होगा, ये विधानसभा के प्रति होंगे, लेकिन जब व्यक्तिगत रूप से होंगे तो किसके प्रति होंगे? ऑप्शन है राज्यपाल, मुख्यमंत्री, विधानसभा के प्रति, विधानसभा के प्रति। आ, तो इसका जो सही उत्तर जो है वो है व्यक्तिगत रूप से वो राज्यपाल के प्रति होते हैं। ध्यान आपको ये रखना है कि व्यक्तिगत रूप से राज्यपाल और सामूहिक रूप से जो है विधानसभा। जब यही प्रश्न राज्य की जगह केंद्र से पूछा जाएगा तो यहाँ राज्यपाल की जगह राष्ट्रपति हो जाएँगे और वहाँ विधानसभा की जगह लोकसभा उत्तर होगा। इक्कीसवां प्रश्न है, निम्न कथनों में से कौन सा गलत है? राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों एवं अध्यक्षों की नियुक्ति जो है वो राज्यपाल द्वारा की जाती है। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या, या सदस्य को पुनः नियुक्त नहीं किया जा सकता है।
राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों के वेतन भत्ता राज्य संचित निधि से दिया जाता है, जबकि पेंशन भारत के संचित निधि से दिया जाता है। और राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों और अध्यक्षों के उसके पद से हटाने की शक्ति राज्यपाल के पास नहीं है। तो इन चारों कथनों में अगर ध्यान देंगे तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन सी है, क्योंकि राज्यपाल सॉरी, राज्य लोक सेवा आयोग से संबंधित जो अध्यक्ष और सदस्य होते हैं उनके वेतन एवं भत्ता जो है वो राज्य की संचित निधि से दिया जाता है। साथ ही साथ उनका पेंशन भी जो है वो राज्य की संचित निधि पर ही भारित होता है। इसमें केंद्रीय संचित निधि का कोई रोल नहीं होता है। अन्य तीनों कथन जो है वो बिल्कुल सही है। बाईसवां प्रश्न है, वित्त आयोग के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए। तो आपको पता है कि वित्त आयोग गठित होता है प्रति पाँच वर्षों पे। तो वित्त आयोग के एक अध्यक्ष और दो सदस्य होते हैं। अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग का गठन किया गया है। इनकी पुनर्नियुक्ति नहीं हो सकती है। तो वित्त आयोग को जब तक विस्तार से नहीं पढ़ेंगे इन प्रश्नों का उत्तर ढूंढना मुश्किल होगा। आइए जानते हैं इसमें से कौन गलत है। और एक गलत है, एक एवं तीन गलत है, एक एवं दो गलत है, एक दो तीन सभी गलत हैं। इसका जो सही उत्तर है वो है एक और तीन गलत है, दो सही है, क्योंकि आर्टिकल 280 वित्त आयोग से संबंधित है, ये बिल्कुल सही है। लेकिन इसमें एक अध्यक्ष और दो सदस्य नहीं बल्कि चार सदस्य होते हैं। इसके अलावा इनकी पुनर्नियुक्ति नहीं हो सकती, ये भी कथन गलत है, क्योंकि वित्त आयोग के सदस्यों से संबंधित पुनर्नियुक्ति का भी प्रबंध किया गया है। आते हैं अगले प्रश्न की ओर। तेईसवां प्रश्न है, किस भारत किस संविधान संशोधन द्वारा यह निर्धारित किया गया कि आर्टिकल 20 और 21 द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों को राष्ट्रीय आपात में निलंबित नहीं किया जा सकता? ऑप्शन है चालीसवां, तैतालीसवां, चवालीसवां और छियालीसवां। तो किस संविधान संशोधन द्वारा आर्टिकल 20 और 21 को कभी भी आपातकाल में निलंबित नहीं किया जाएगा, इसको जोड़ा गया। इसका जो सही उत्तर है वो है चौवालीसवां। चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा निर्धारित किया गया कि आर्टिकल 20 और 21 द्वारा प्रदत्त मूल अधिकार को राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान भी निलंबित नहीं किया जा सकता है। चौबीसवां प्रश्न है, लंदन में कर्जन वाइली की हत्या का संबंध जो है वो किससे जुड़ता है? ऑप्शन है मदन लाल ढींगरा से, अरविंद घोष से, उधम सिंह से, सोहन सिंह भकना से। तो वास्तव में जो लंदन में कर्जन वाइली की हत्या हुई थी उसका जो श्रेय जुड़ता है वो जुड़ता है ऑप्शन ए मदन लाल ढींगरा से। 1909 में लंदन में क्रांतिकारी मदन लाल ढींगरा ने कर्जन वाइली यानी भारत सचिव मार्ले के सलाहकार की हत्या कर दी थी। तो ये मदन लाल ढींगरा से संबंधित प्रश्न जो है वो कई बार एग्जाम में पूछा गया है।
पच्चीसवां प्रश्न है, सीता अध्यक्ष का संबंध इतिहास में किससे मिलता है? तो इतिहास में ये प्रश्न जो है वो खास करके मौर्य काल में काफ़ी ज़्यादा प्रचलित रहा है। ऑप्शन है प्रशासनिक विभाग से, धार्मिक विभाग से, भूमि कर विभाग से और व्यवसाय व्यापार विभाग से। इसका जो सही उत्तर है वो है भूमि कर विभाग से, क्योंकि सीता का मतलब होता था सरकारी भूमि और सीता अध्यक्ष यानी सरकारी भूमि पर टैक्स लेने वाला यानी भूमि कर विभाग से संबंधित है ये। सीता अध्यक्ष नामक जो अधिकारी होते थे वो भूमि से संबंधित अधिकारी होते थे। छब्बीसवां प्रश्न है, कश्मीर के क्षेत्रीय इतिहास का सजीव वर्णन कहाँ मिलता है? किताब उल रेहला में, किताब उल हिंद में, तुगलकनामा में और राज तरंगिनी में। तो अगर आपने कश्मीर के इतिहास के संबंध में पढ़ा होगा तो इजीली आप इसके आंसर को चूज कर सकते हैं, वो है ऑप्शन डी। कलहन द्वारा रचित राज तरंगिनी में मुख्य रूप से कश्मीर से संबंधित राजा और वहाँ के इतिहास का वर्णन जो है वो मिलता है। तो ये आप देख सकते हैं पुस्तक कलहंस की राज तरंगिनी। सत्ताईसवां प्रश्न है, शेर शाह के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो शेर शाह का नाम आपने सुना होगा कि मध्यकालीन भारतीय इतिहास के एक प्रमुख शासक हैं। तो इसके संबंध में कौन सा असत्य है? पहला है, शेर शाह ने बिलग्राम युद्ध में विजय के बाद द्वितीय अफगान राज्य की स्थापना दिल्ली में की। शेर शाह ने उपज का एक बटा तीन जो है वो टैक्स के रूप में वसूला। शेर शाह का मकबरा नालंदा में है और शेर शाह के द्वारा भूमि की पैमाइश हेतु सन की डंडी यानी सिकंदरी गज का प्रयोग शुरू किया था। तो चारों कथनों में अगर गलत कथन चुनना हो तो इसका जो गलत कथन है वो ऑप्शन सी है, क्योंकि शेर शाह का मकबरा जो है वो आप देख रहे हैं इस फिगर में, ये नालंदा में नहीं है बल्कि यह रोहतास के सासाराम में स्थित है। तो ये अष्टभुजीय मकबरा जो है ये एक प्रमुख पर्यटन स्थलों में से है बिहार में। अट्ठाईसवें प्रश्न की ओर आते हैं, घोड़ों को दागने की प्रथा किस शासक के द्वारा सबसे पहली बार शुरू की गई थी? ऑप्शन है जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक। तो इसका जो सही उत्तर है वो है अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी जो है वो खिलजी वंश का सबसे प्रमुख शासक था। उसने सेना को बेहतर बनाने के लिए घोड़ों को दागने तथा सैनिकों के हुलिया लिखने की प्रथा जो है वो प्रारंभ की। अलाउद्दीन के बचपन का नाम अगर हम लोग देखें तो गुरसब था। अपनी प्रारंभिक सफलताओं से प्रोत्साहित होकर के अलाउद्दीन खिलजी ने जो है वो सिकंदर द्वितीय की उपाधि भी ले ली थी, जो कि कई बार पूछा जाता है। इसके अलावा अलाई दरवाज़ा, कुश्क ए शिकार का निर्माण भी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा करवाया गया था। उनतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ केंद्रक में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो आपने कोशिका के बगैर संबंध में तो काफ़ी पढ़ा होगा सेल, और इस सेल में जो है एक केंद्रक होता है। इस केंद्रक के अंदर जो है आ, कई प्रमुख बिंदु आपको देखने को मिल सकते हैं। इसमें सर्वाधिक मात्रा में क्या पाया जाता है? तो ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फॉस्फोलिपिड्स और डीएनए। तो केंद्रक जो होता है एक सेल के अंदर जो केंद्रक होता है इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में अगर कुछ पाया जाता है तो उसका सही उत्तर है प्रोटीन।
इस केंद्रक में 70 प्रतिशत प्रोटीन, फॉस्फोलिपिड्स जो है वो तीन से पाँच प्रतिशत, डीएनए दस प्रतिशत, आरएनए दो से तीन प्रतिशत ही मात्र पाया जाता है। इस सेल से संबंधित कोशिका की खोज जो है वो रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा 1831 ईस्वी में किया गया था। उन तीसवें प्रश्न की ओर आते हैं। प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशित अभिक्रियाएं क्लोरोप्लास्ट में कहाँ संपन्न होती है? ग्रेना के अंदर, स्टोमा के अंदर, क्रोमोप्लास्ट के अंदर, ल्यूकोप्लास्ट के अंदर। तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया जो है वो शुरू होती है क्लोरोप्लास्ट में, लेकिन क्लोरोप्लास्ट में ये मुख्य रूप से शुरू होता है ग्रेना के अंदर। आइए इसके बारे में जानते हैं। हरे पौधों में क्लोरोप्लास्ट प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को संपन्न कराता है। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया जो है क्लोरोप्लास्ट की ग्रेना में होती है, जबकि अप्रकाशिक अभिक्रिया जो है वो स्टोमा में संपन्न होती है। तो अगर प्रकाशीय अभिक्रिया की बात करेंगे तो क्लोरोप्लास्ट का ग्रेना इसका सही उत्तर होगा। इकतीसवां प्रश्न है, हेलोफाइट्स क्या होते हैं? तो ये एक प्रकार का पौधा या वन होता है। वे पौधे जो बहुत अधिक मल वाले स्थान पर उगते हैं, वे पौधे जो ऊंचे स्थानों पर उगते हैं, वे पौधे जो ना तो शुष्क और ना ही नम जगह पर उगते हैं, वे पौधे जो लवणों वाली मिट्टी में उगते हैं। तो हेलोफाइट्स जो है वो वास्तव में ऑप्शन डी है, यानी वैसे पौधे जो लवण वाली मिट्टी या लवणीय जल वाले क्षेत्रों में उगने वाले जो पौधे होते हैं उसको हेलोफाइट कह करके संबोधित किया जाता है। बत्तीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा टेस्ट एड्स के लिए किया जाता है? ऑप्शन है पीसीआर, रीपा, करपास, एलिसा। तो एड्स के लिए कई टेस्ट किए जाते हैं, तो चारों ऑप्शन में अगर ध्यान से देखेंगे तो सही उत्तर जो है वो है ऑप्शन डी, सभी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एड्स या एचआईवी के टेस्ट के लिए जो है कई टेस्ट का प्रयोग किया जाता है, जिसमें ELISA, C D four, absolute count, western blot test, RIPA जांच, पीसीआर, करपास आदि, ये सभी के सभी टेस्ट के माध्यम से एड्स संबंधी जानकारी प्राप्त की जा सकती है। तैंतीसवें प्रश्न की ओर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो याद रखेंगे कि कभी भी क्या पूछा जाता है इसे जरूर पढ़ें, नहीं पूछा जा रहा है या हाँ पूछा जा रहा है, तो ये जरूर ध्यान देना है। कैल्सीफेरोल अस्थि रुग्णता, नियासिन पेलाग्रा, कोबालामिन रक्ताल्पता और राइबोफ्लेविन बेरी बेरी रोग। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, राइबोफ्लेविन जो है वो बेरी बेरी रोग का कारण नहीं है। राइबोफ्लेविन जो है वो कोल्सोसिस अर्थात होठ और मुंह के फटने से संबंधित है, जबकि बी वन जो होता है जिसे हम लोग थायमिन कहते हैं, ये बेरी बेरी रोग का कारण होता है। तो यहाँ पर जो सही सुमेल होगा वो होना चाहिए था थायमिन और बेरी बेरी रोग।
चौंतीसवां प्रश्न जो है वो ten to the power nine के लिए क्या प्रत्यय प्रयुक्त किया जाता है? ऑप्शन है नैनो, गीगा, माइक्रो और टेरा। तो ten to the power nine के लिए यूज जो किया जाता है वो गीगा का यूज किया जाता है। अगर आप इस टेबल को पढ़े होंगे तो आप आसानी से याद कर सकते हैं कि यदि उस पावर का जो मान है वो कम होगा तो क्या कहेंगे और ज़्यादा होगा तो किस पर क्या कहेंगे। तो ये टेबल को एक बार अच्छे से रट लीजिए और इसके जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो यहाँ पे दिया गया है, जैसे 15 का पेटा, माइनस फिफ्टीन होगा तो फेमटो, 18 का एक्सा और माइनस एटीन होगा तो एटो और 9 का गीगा और माइनस नाइन होगा तो नैनो। तो ये दोनों अल्टरनेटिव में गीगा और नैनो दोनों सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। पैंतीसवां प्रश्न है, सिलिकॉन, जर्मेनियम, कार्बन आदि पदार्थों की प्रतिरोधकता ताप बढ़ने पर क्या हो जाती है? बढ़ जाती है, घट जाती है, पहले बढ़ती है फिर घटती है, इनमें से कोई नहीं। तो सिलिकॉन और जर्मेनियम, कार्बन आदि पदार्थों की जो प्रतिरोधकता होती है ये टेम्परेचर बढ़ने पर जो है वो घटती है। क्यों घटती है आइए समझते हैं। तो तापमान बढ़ने पर अर्धचालकों में सहसंयोजक बंधन जो होता है वो टूटने लगता है, जिसके कारण चालकता तो बढ़ जाती है लेकिन प्रतिरोधक क्षमता जो है वो घट जाती है। तो अगर आपसे रेसिस्टिव के बारे में पूछा जाएगा तो आपको बताना है कि ये घटेगा, लेकिन टेम्परेचर बढ़ने पर अगर चालकता पूछा जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, बढ़ेगा। छत्तीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस तत्व का सर्वाधिक समस्थानिक यानी आइसोटॉप होता है? लिथियम का, ऑक्सीजन का, यूरेनियम का, पोलिनियम का। तो इसका जो सही उत्तर जो है वो आइसोटॉप सबसे ज़्यादा होता है पोलिनियम का। ये एकदम याद कर लें, ये कई बार प्रश्न में पूछा जाता है, पोलिनियम 209। तो पोलिनियम जो होता है जिसे पीओ कहा जाता है, ये रेडियोधर्मी और अस्थायी होता है। सभी ज्ञात तत्वों में सबसे सर्वाधिक समस्थानिक इसी के पाए जाते हैं, 27 समस्थानिक इसके पाए जाते हैं। आते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? तो यदि हाइड्रोजन को हम लोग जलाएंगे तो क्या बनेगा? ऑप्शन है पानी, ऑक्सीजन, राख, बर्फ। तो इसका जो सही उत्तर जो है वो है पानी। हाइड्रोजन को जब हवा की उपस्थिति में जलाया जाता है तो पानी होता है, क्योंकि टू एच टू और ओ टू बराबर टू एच टू ओ, तो यानी जल की प्राप्ति जो है वो हाइड्रोजन को हवा में जलाने पर होती है। अड़तीसवें प्रश्न में आते हैं, महामना के नाम से किस व्यक्ति को जाना जाता था? ऑप्शन है अटल बिहारी वाजपेयी, कर्पूरी ठाकुर, जयप्रकाश नारायण, मदन मोहन मालवीय। तो महामना की जो उपाधि दी गई थी वो दी गई थी मदन मोहन मालवीय को। तो मदन मोहन मालवीय को जाना जाता है महामना के नाम से, कर्पूरी ठाकुर को जननायक के नाम से और जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के नाम से जाना जाता था। तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध जो नेम्स होते हैं उनसे भी रिलेटेड प्रश्न पूछ दिए जाते हैं।
उनचालीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन मोनोसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट नहीं है? तो मोनोसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट को चुनना है। ऑप्शन है ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, सुक्रोज और ग्लैक्टोज। तो कौन नहीं है मोनोसैकेराइड? तो इसका जो सही उत्तर है वो है सुक्रोज। क्यों नहीं है? तो जहाँ मोनोसैकेराइड में यह कार्बोहाइड्रेट की सबसे तरल अवस्था होती है, वहीं सुक्रोज, माल्टोज, लैक्टोज आदि डाइसैकेराइड्स होती हैं, जिसके कारण जो है मोनोसैकेराइड्स के अंतर्गत इसे नहीं रखा। चालीसवां प्रश्न है, एहोल प्रशस्ति अभिलेख की रचना किसने की थी? तो एहोल में जो है वो पुलकेशिन द्वितीय की प्रशंसा जो है वो की गई है और ये किसके द्वारा रचित है? ऑप्शन है दंडी, हरिसेन, भारवी, रवि कीर्ति। इसका जो सही उत्तर है वो है रवि कीर्ति। रवि कीर्ति ने एहोल प्रशस्ति अभिलेख की रचना की है। ये पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी थे। इस अभिलेख में पुलकेशिन द्वितीय का भी वर्णन मिलता है और इसी में यह वर्णन मिलता है कि पुलकेशिन द्वितीय के हाथों जो है वो हर्षवर्धन को पराजित किया गया था। इकतालीसवां प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की लड़ाई में किस वर्ग का समर्थन नहीं मिला था? तो यानी 1857 में जहां ये सीमित क्षेत्रों में हुआ था, वहीं इसमें सीमित वर्ग ने भी भाग लिया था। तो किसने भाग नहीं लिया था? ऑप्शन है जमींदार वर्ग ने, खेतीहर मजदूर वर्ग ने, मुस्लिम वर्ग ने, कृषक वर्ग ने। इसका जो सही उत्तर है वो है जमींदार। जो बड़े-बड़े जमींदार थे अधिकांश लोगों ने भाग नहीं लिया था, कुछ को छोड़ के, जैसे बाबू कुंवर सिंह और कुछ अन्य जमींदार थे जिन्होंने भाग लिया था। लेकिन बंगाल और जो प्रमुख क्षेत्र थे मुंबई वगैरह, वहाँ के जमींदारों ने बिल्कुल भी इसमें भाग नहीं लिया था। बयालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित युग्म है? पहला है बक्सर का युद्ध मीर जफर और क्लाइव के बीच हुआ था। वांडीवास का युद्ध फ्रांस और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच हुआ था। वेडरा का युद्ध डलहौजी और मराठों के बीच हुआ था और खेरा का युद्ध निजाम और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच हुआ था। तो कौन सा सही सुमेलित है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है वांडीवास। वांडीवास जो है वो नाइनटीन सेवनटीन सिक्सटी में हुआ था और ये सेवनटीन सिक्सटी में फ्रांसीसी और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच ये संघर्ष हुआ, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी की जीत हुई और फ्रांसीसियों का बोरिया बिस्तर बढ़ गया। इसके अलावा बक्सर का युद्ध जो है वो मीर कासिम और हेक्टर के बीच में हुआ था। वेदरा का युद्ध डच और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच हुआ था और खेरा का युद्ध साहू और ताराबाई के बीच हुआ था। तैतालीसवां प्रश्न है, भारी जल का रासायनिक फार्मूला क्या है? H two O, D two O, H two C O three और एच टू एस। तो भारी जल जो है जिसे हम लोग ड्यूटेरियम ऑक्साइड के नाम से जानते हैं, तो इसलिए इस प्रकार से इसका जो सही उत्तर है वो डी टू ओ है। ये डी टू ओ आप देख सकते हैं, ये भारी जल है। भारी जल डी टू ओ जो है जिसे ड्यूटेरियम ऑक्साइड के नाम से जाना जाता है, और ड्यूटेरियम हाइड्रोजन का एक समस्थानिक है जिसमें साधारण हाइड्रोजन का दोगुना द्रव्यमान होता है। भारी जल का जो अणुभार होता है ये 20 होता है, ये भी कई बार प्रश्न में पूछा गया हुआ है।
चौवालीसवां प्रश्न है, चश्मे के लेंस के लिए किस कांच का प्रयोग किया जाता है? तो चश्मा का लेंस बनाने के लिए किस कांच का? ऑप्शन है फ्लिंट कांच का, पायरेक्स कांच का, क्रुक्स कांच का, मृदु कांच का। तो जो चश्मा बनाने के लिए कांच उपयोग में लाया जाता है वो है क्रुक्स कांच। इसका जो सही उत्तर है, यह मुख्यतः दुर्लभ पदार्थ मृदा तत्वों के ऑक्साइड जैसे कि सीरियम ऑक्साइड, इससे चश्मे के लेंस बनाए जाते हैं जिसे क्रुक्स कांच कहा जाता है। तो चश्मा का जो स्पेशली लेंस बनाया जाता है वो बनाया जाता है क्रुक्स कांच से। पैंतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बंधनों को क्रियाशील से सही क्रम में दर्शाता है? एकल बंधन, द्वितीय बंधन और त्रिबंधन सब बराबर है। त्रिबंधन से कम द्वितीय बंधन और एकल बंधन, एकल बंधन, द्वितीय बंधन और त्रिबंधन, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, एकल बंधन, उसके बाद द्वितीय बंधन और फिर त्रिबंधन। जब कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो इलेक्ट्रॉन त्याग करता है तो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर बंधन बनाता है। इस रासायनिक बंधन कहते हैं। रासायनिक बंधन तीन प्रकार के होते हैं, एकल, द्वितीय और तृतीय। बंधन ऊर्जा का जो सही क्रम होता है वो एकल, फिर द्वितीय और फिर तृतीय बंधन होता है। आते हैं छियालीसवें प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से किस अंग में आवश्यकता से अधिक शर्करा या कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोज के रूप में संचरित रहते हैं? हृदय में, फेफड़ा में, यकृत में और वृक्क में। तो कार्बोहाइड्रेट का जो सबसे ज़्यादा रूप संचरित रहता है ये रहता है यकृत में। यकृत आवश्यकता से अधिक शर्करा और कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोज के रूप में संचित करता है। शरीर को जरूरत पड़ने पर यह पुनः ग्लूकोज में परिवर्तित कर उसे जो है प्रदान करता है। शरीर में शर्करा की कमी होने पर यकृत उन्हें प्रोटीन से संश्लेषित करके प्रस्तुत करता है। सैंतालीसवां प्रश्न है, डिस्टिल वाटर का संबंध किससे है, यानी डिस्टिल वाटर क्या है? ऑप्शन है, एक विलयन है, विद्युत का सुचालक है, विद्युत का कुचालक है, एक विद्युत अपघटक के रूप में काम करता है। तो डिस्टिल वाटर का नाम आपने सुना होगा, घरों में बैटरियों में प्रयोग किया जाता है इसका। ये एक विद्युत का कुचालक होता है। वास्तव में डिस्टिल वाटर जो होता है उसे आसुत जल भी कहा जाता है। शुद्ध जल विद्युत का कुचालक, यानी यह जो जल होता है ये बिल्कुल शुद्ध होता है, जो कि विद्युत का कुचालक होता है। आसुत जल में कोई अशुद्धि नहीं होती है क्योंकि इसका उपयोग जो है अलग कार्यों के लिए किया जाता है। इसमें मुख्य रूप से आपको ये याद रखना है कि ये अशुद्ध शुद्ध जल की श्रेणी में आता है और यह जो है विद्युत का कुचालक होता है। अड़तालीसवें प्रश्न की ओर आते हैं। अड़तालीसवां प्रश्न है, हरित क्रांति के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो आपको पता है कि भारत में जो है वो ग्रीन रेवोल्यूशन आया था, तो ग्रीन रेवोल्यूशन से संबंधित प्रश्न है। ऑप्शन है, भारत में हरित क्रांति का पिता डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। भारत में हरित क्रांति का प्रथम चरण 1966 से लेकर के 1981 तक चला था।
प्रथम चरण में हरियाणा, पंजाब और पश्चिम उत्तर प्रदेश में इसे लागू किया गया था और हरित क्रांति से दाल एवं गन्ना की उत्पादन में काफ़ी वृद्धि हुई। तो इस प्रकार से जो इसका सही उत्तर है वो है हरित क्रांति से संबंधित जो सही नहीं है वो है ऑप्शन डी। हरित क्रांति में मुख्य रूप से जो है वो गेहूं को लाभ मिला था, अन्य फसलों पर इसका जो है बहुत अधिक सकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ा था। उत्पादन में वृद्धि कुछ हुई थी, लेकिन मुख्य रूप से गेहूं के फसल में जो है काफ़ी ज़्यादा उत्पादन पर वृद्धि हुई थी। उनचासवां प्रश्न है, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो जो सिडबी है उसका मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन है मुंबई, नई दिल्ली, इलाहाबाद, लखनऊ। तो इसका जो सही उत्तर है वो है लखनऊ। सिडबी जो कि मुख्य रूप से भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक है, इसका मुख्यालय लखनऊ में स्थित है। दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे को इसका गठन किया गया था। पचासवां और आज का अंतिम प्रश्न है हमारा, कथन पहला, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण एक जनवरी 1955 को किया गया। और कथन दूसरा है, भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष जो है वो मार्च अप्रैल यानी अप्रैल मार्च के बीच माना जाता है। तो आरबीआई के संबंध में इन कथनों पर अगर हम विचार करें तो केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक और दो दोनों सही है, एक न सही है न दो सही है। इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन डी है, दोनों के दोनों जो है वो गलत हैं। क्यों गलत है? क्योंकि भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था, जबकि भारतीय रिजर्व बैंक का जो लेखा वर्ष होता है वो मुख्य रूप से अप्रैल से मार्च नहीं होता है, बल्कि एक जुलाई से जो है तीस जून तक के बीच होता है। तो ये जो है इसका सही उत्तर है। तो उम्मीद करते हैं कि आज का प्रश्न श्रृंखला पसंद आया होगा। पसंद आया तो हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाइए, इसका पीडीएफ प्राप्त कर लीजिए। इसके अलावा एक पेड़ एडुटेरिया का नाम लगाना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।